नमस्ते बच्चों, एक फरवरी से आपके ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट शुरू होने वाले हैं। यह जानकारी आपको हम दे चुके हैं। तो बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके इस असेसमेंट टेस्ट की तैयारी में आपकी कुछ सहायता करूँगी। इस वीडियो में हम कक्षा चौथी की पाठ्य पुस्तक में निहित पाठ ग्यारह रहीम के दोहे से संबंधित प्रश्न उत्तर करेंगे। इन प्रश्नों के उत्तर विकल्प के रूप में दिए गए हैं, जिसमें से सही विकल्प को छांटकर आपको लिखना है। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं। और ये रहा हमारा पहला प्रश्न। रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, जो कि रहीम जी की प्रसिद्ध पंक्तियों में से ली गई है। इसमें चटकाए शब्द का अर्थ निम्न में से क्या है? ऑप्शन ए, खोलना, बी, मोड़ना, सी, झटका देना तोड़ना, डी, मुँह से काटना। तो बच्चों, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा झटका देकर तोड़ना, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, रहीम जी ने जिस धागे का दोहे में नाम लिया है वो धागा किस रूप में बना हुआ है? ऑप्शन ए, प्रेम के रूप में, बी, मित्र के रूप में, सी, रस्सी के रूप में, डी, सुई के रूप में। तो बच्चों, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा प्रेम के रूप में, ऑप्शन ए। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। धागा एक बार टूट जाता है तो दोबारा कैसे जोड़ा जाता है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए, सील कर, बी, चिपका कर, सी, गांठ लगाकर और डी, चटका कर। तो बच्चों, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, गांठ लगाकर। आगे देखिए, एक धनी वो लोग होते हैं जिनके पास धन वैभव होता है। एक धनी रहीम जी ने पाठ में बताया है। रहीम जी ने धनी किसको कहा है? ऑप्शन ए, जिसका दोस्त धनी हो, बी, जिसके पास गाड़ी बंगला हो, सी, जो गरीब की भलाई के कार्य करे, और डी, जो गरीब के धन को छीन लेते हैं। तो बच्चों, हमारा सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, जो गरीब की भलाई के कार्य करे।
अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कृष्ण और सुदामा जी को किसकी उपमा दी गई है? ऑप्शन ए, अमीर गरीब की, बी, घनिष्ठ मित्रता की, सी, राजा और प्रजा की, डी, भगवान और भक्त की पक्के शत्रुता की। तो बच्चों, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा घनिष्ठ मित्रता की, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, कहा सुदामा बापुरो कृष्ण मिताई जोग, पंक्ति में मिताई शब्द का क्या अर्थ बताया गया है? ऑप्शन ए, गले मिलना, बी, मित्रता, सी, मिठाई और डी, कृष्ण की माता। तो बच्चों, सही ऑप्शन होगा, सही उत्तर होगा मित्रता, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, रहीम जी ने दोहा सप्तक में लिखा है, जहां काम आवे सुई कहा करे तलवारी। इसमें रहीम जी क्या बताना चाहते हैं? ऑप्शन ए, सुई और तलवार दोनों चुभती हैं, सुई का काम तलवार और तलवार का काम सुई नहीं कर सकती है। सी, सुई का काम तलवार और तलवार का काम सुई कर सकती है। डी, तलवार सुई से बड़ी होती है। तो इस प्रश्न का सही विकल्प होगा, उत्तर होगा ऑप्शन बी, सुई का काम तलवार और तलवार का काम सुई नहीं करती है। अगला प्रश्न, रहीम देख बड़ेन को लघु न दीजिए डारी में डारी शब्द का अर्थ निम्न में से क्या होगा? ए, डाली, बी, डाली, सी, छोड़ना और डी, डोरी। तो सही उत्तर होगा छोड़ना। डारी शब्द का अर्थ होता है छोड़ना, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, रहीम जी अपने इस दोहे में रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजे डारी, जहां काम आवे सुई कहाँ करे तलवारी। तो बच्चों, इस पाठ में हमें इसके अर्थ को बताना है, इस पंक्ति के अर्थ को बताना है इन पंक्तियों में। ऑप्शन ए, सुई को छोड़कर तलवार से लड़ाई करें, बड़ी को बड़ी तलवार से और छोटे को सुई से मारो। सी, हर वस्तु का अपना महत्व होता है और डी, बड़े से छोटा ताकतवर नहीं होता। तो बच्चों, इन पंक्तियों का जो अर्थ है संक्षिप्त में वह है ऑप्शन सी, कि हर वस्तु का अपना महत्व होता है।
इसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। जिस प्रकार तलवार का कार्य सिर्फ काटना है, अर्थात युद्ध में काम आती है, दोहे के अनुसार सुई क्या कार्य करती है? कपड़ों को जोड़ने में, बी तलवार की जगह लड़ाई में, सी फल काटने में और डी भाले में। तो सुई का क्या काम होता है बच्चों? ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, कपड़ों को जोड़ने में। अगला प्रश्न, कोयल की आवाज़ सभी को अच्छी लगती है, ऐसा और कौन है जिसकी आवाज़ कानों में रस घोलती है? ए पपीहा, बी कौवा, सी चील और डी चातक। तो हमारा सही ऑप्शन होगा ए पपीहा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। रहीम जी ने अपने दोहे में वे रहीम नर धन्य हैं पर उपकारी अंग में नर का अर्थ मनुष्य से है, परंतु रहीम जी ने किन मनुष्यों को धन्य कहा है? ऑप्शन ए जो कहना मानते हैं, बी जो दूसरों की भलाई करते हैं, सी जो अपने गुणों का बखान करते हैं, डी जो उपकार के कार्य नहीं करते। तो बच्चों, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा जो दूसरों की भलाई करते हैं, ऑप्शन बी। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। रहीम जी के अनुसार जो मेहंदी बांटता है उसके हाथ खुद लाल हो जाते हैं। इस प्रकार ऐसी चीज छांटिए जो हाथ से बांटने पर अपना रंग छोड़ती है। ऑप्शन ए हल्दी, बी कांच की गोलियां, सी चिट्ठी और डी जीरा। और हमारा सही ऑप्शन होगा हल्दी। हल्दी को भी बांटने पर वह अपना रंग हमारे हाथों पर छोड़ देती है। अगला प्रश्न, रहीम जी द्वारा रचित दोहा सप्तक नामक पाठ में सरवर का अर्थ है सरोवर। इसी प्रकार तरुवर का अर्थ है पेड़। निम्न में से तखवर का और नाम नहीं है, उसे छांटो। यहाँ तखवर जो है गलत लिखा गया है, इसकी जगह पर तरुवर शब्द आएगा। तो हमें यहाँ ऐसा शब्द बताना है जो तरुवर का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन ए वृक्ष, बी पादप, सी विटप और डी तरुण। तो बच्चों, तरुवर के पर्यायवाची वृक्ष, पादप और विटप तीनों हैं। जो नहीं है और जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी तरुण।
अगला प्रश्न, रहीम जी के अनुसार जान परत है काक पिक ऋतु बसंत के माही। इन पंक्तियों से पता चलता है कि काक अर्थात कौवा और पिक अर्थात कोयल को बसंत की ऋतु में आसानी से पहचाना जा सकता है। उन्हें निम्न में से किस आधार पर बसंत ऋतु में पहचान सकते हैं? ऑप्शंस ए, रंगों के कारण, बी, बसंत ऋतु में खिले फूलों का रस चूसने के कारण, सी, बसंत की बेला में खुशी से चहकने पर आवाज़ के कारण और डी, बसंत ऋतु में उनके पंख रंगीन हो जाते हैं। तो बच्चों, सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, बसंत की बेला में खुशी से चहकने पर आवाज़ के कारण। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ़। डारी शब्द का अर्थ है डाली, बी डाल देना, सी डोरी और डी डायरी। और हमारा सही उत्तर होगा ऑप्शन बी डाल देना। अगला प्रश्न, कही रहीम पर काज हित संपत्ति संचलित सुजान। उपरोक्त पंक्ति में सुजान का अर्थ है, यहाँ खुजान की जगह बच्चों सुजान शब्द आएगा, ध्यान से समझना। ऑप्शन ए सजना, बी सज्जन, सी साजन, डी जानदार। तो सही उत्तर होगा हमारा ऑप्शन बी सज्जन। अब बढ़ते हैं अगले और अंतिम प्रश्न की तरफ। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से हमें शुद्ध शब्द का चुनाव करना है कि आशीर्वाद शब्द की शुद्ध वर्तनी क्या है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो बच्चों यहाँ आशीर्वाद शब्द की शुद्ध वर्तनी ऑप्शन सी है। तो यह था बच्चों आपका पाठ 11 का अभ्यास। असेसमेंट के लिए आप इसे इसे अच्छे से तैयार कर लीजिए।